नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime News24 और मैं हूं आपके साथ कोमल सिंह। खबर हरियाणा से है, जहां हरियाणा के पर्यटन मंत्री कंवर पाल ने बताया कि सरकार सरस्वती नदी के जीर्णोद्धार के लिए गंभीर रूप से प्रयासरत है। सरस्वती नदी के किनारे स्थित गांवों से बहकर नदी में आने वाले प्रदूषित पानी को साफ करने की दिशा में तेजी से काम किया जा रहा है। इसके लिए यमुनानगर व कुरुक्षेत्र जिलों में सींचेवाल मॉडल पर 25 तरल अपशिष्ट प्रबंधन सिस्टम लगाए जा रहे हैं। पर्यटन मंत्री ने यह जानकारी सरस्वती हैरिटेज डिवलेपमेंट बोर्ड के विभिन्न प्रोजेक्ट की समीक्षा बैठक की अध्यक्षता करने के बाद दी। हरियाणा के पर्यटन मंत्री कंवर पाल ने बुधवार को चंडीगढ़ में सरस्वती हैरिटेज डिवलेपमेंट बोर्ड के विभिन्न प्रोजेक्ट की समीक्षा बैठक की अध्यक्षता की। पर्यटन मंत्री कंवर पाल ने बताया कि राज्य सरकार ने सरस्वती नदी के जीर्णोद्धार के लिए हरियाणा तथा हिमाचल प्रदेश की राज्य सीमा पर स्थित सोम नदी पर एक बांध बनाने का निर्णय लिया है। उन्होंने बताया कि हिमाचल प्रदेश सरकार ने इस बांध के निर्माण के लिए अनापत्ति प्रमाण पत्र दे दिया है तथा अब सिंचाई विभाग ने केंद्रीय जल आयोग के पास बांध के डिजाइन के लिए केस भेज दिया है ताकि आगे की कार्रवाई की जा सके। उन्होंने यह भी बताया कि आदि बद्री के स्थान पर सोम नदी के नीचे की ओर एक बैराज की प्रस्तावित किया जाएगा, जिसके भूमिगत पाइपलाइन के माध्यम से गांव रामपुर हेरिया, रामपुर कंबानियन और छिल्लौर में सरस्वती जलाशय में जल प्रभाव होगा। बैठक में पर्यटन मंत्री ने अधिकारियों को सरस्वती हैरिटेज डिवलेपमेंट बोर्ड के विभिन्न प्रोजेक्ट पर चल रहे कार्यों में तेजी लाने के निर्देश भी दिए हैं। Prime News24 के लिए हरियाणा ब्यूरो की रिपोर्ट।